नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics Academy में। optics के जो bsc 2nd year का पेपर है, physics का थर्ड पेपर, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पार्ट सेकंड जो है आज आपके सामने लेके आए हैं। पार्ट फर्स्ट इसका मैं अपलोड कर चुका हूं और ज़्यादातर क्वेश्चन है वो आपको वही मिलेंगे, लेकिन आपको यहाँ पे मैं तरीका बताऊंगा किस तरीके से आपको उनको याद करना है। क्वेश्चंस ज़्यादा नहीं है, टॉपिक्स उतने ही हैं, बस वहीं से शॉर्ट जो क्वेश्चन है वो बन जाएंगे, वहीं से सेक्शन बी वाले बन जाएंगे और वहीं से सेक्शन सी वाले बन जाएंगे। तो वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि भविष्य में हमेशा आपको इसकी हेल्प मिलती रहेगी और एमएससी या अदर क्लासेस के लिए भी आपको लगातार गाइडेंस है और इम्पोर्टेंट अपडेट्स वगैरह मिलती रहेंगी। चैनल जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसको भी ज्वाइन कर लेना ताकि वहाँ पर आपको pdf वगैरह अपलोड जब की जाती हैं उसकी सूचना तुरंत मिल जाए और उसकी सहायता से आप पढ़ सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। bsc 2nd year का जो पेपर थर्ड optics का, उसके पार्ट फर्स्ट का, उसके अंदर पार्ट फर्स्ट में मैंने सेक्शन ए के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टोटल पाँचों यूनिट के लिए अपलोड कर दिए थे और कल ही मैंने उसकी वीडियो अपलोड की थी। तो उसके अंदर जो विद्यार्थी तीन यूनिट करना चाहें वो तीन कर सकते हैं, जो विद्यार्थी चार यूनिट करना चाहें वो चार कर सकते हैं, जो विद्यार्थी सभी यूनिट्स करना चाहें वो सभी यूनिट्स कर सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर मैंने सेक्शन बी और सी के लिए एक कंबाइंड यहाँ पे क्वेश्चन आपको बता दिए हैं। यही क्वेश्चन है, इनमें से ही सेक्शन बी और सी में आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे। यहाँ पर भी मैंने टोटल पाँचों यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बताए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन आता है फर्मा का नियम। अब फर्मा का नियम का स्टेटमेंट है वो सेक्शन ए में आ सकता है और फर्मा का नियम से परावर्तन और अपवर्तन की व्याख्या जो है बिल्कुल सिंपल सी है, वो सेक्शन बी में आ सकती है और पूरा डिटेल से पूछा जाए तो सेक्शन सी में भी पूछा जा सकता है। टॉपिक एक ही है, उसी से सभी सेक्शंस में क्वेश्चन है वो बन सकते हैं। इसके बाद ये जो अपना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सेक्शन बी में आ सकता है, सेक्शन सी में भी आ सकता है, इसकी संभावना बी और सी में आने की ज़्यादा है। इसके बाद लाग्रांज नियम और न्यूटन सूत्र, ये मैंने आपको सेक्शन ए के लिए भी बताए थे, वहाँ पर डायरेक्ट इनका रिलेशन पूछ सकते हैं और सेक्शन बी या सी के अंदर इनको पूरा डिटेल से एक्सप्लेन करना दिया जा सकता है। इसके बाद यूनिट नंबर दो के अंदर दो ही नेत्रिकाएँ हैं जो तीन नंबर या पाँच नंबर में आ सकती हैं। एक है रैमस्टेन नेत्रिका, एक है हाइगेन नेत्रिका। तो हाइगेन नेत्रिका वैसे बेस्ट होती है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, दोनों में से कोई भी आ सकती है। ऐसा भी हो सकता है दोनों आ जाएं, एक सेक्शन बी में आ जाए और एक सेक्शन सी में आ जाए। और जब इन दोनों को आप क्लियर कर लेंगे, इनके जो वीडियोज़ हैं टोटल हमारे चैनल पे अपलोड हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। इनके अंदर तुलना करनी भी आ सकती है सेक्शन बी के अंदर, तो तुलना जो है इनमें आपस में कंपैरिजन क्या है, यानी इनमें क्या क्या डिफरेंसेज है, वो भी आप तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद हम बात करें यूनिट नंबर तीन की, तो उसके अंदर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है अपना न्यूटन वलय, न्यूटन रिंग, वो क्या होता है और न्यूटन रिंग के जो एप्लीकेशन है जैसे इसका अपवर्तना ज्ञात करना किसी पारदर्शी माध्यम का, इसके अलावा वेवलेंथ ज्ञात करना, मोटाई ज्ञात करना, ये जो इसके एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन आपके सेक्शन बी में आ सकते हैं, बी में आने वाले ही क्वेश्चन है एप्लीकेशन में। और न्यूटन वलय के अंदर जैसे परावर्तित किरणों में पूछे या पारगमित किरणों में पूछे तो वो सेक्शन बी में भी पूछ सकते हैं और सेक्शन सी में भी पूछा जा सकता है। और न्यूटन वलय होती क्या है ये मैंने आपको सेक्शन ए के लिए भी बताया था। इसके बाद में मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है माइकलसन इंटरफेरेंस, यानी कि माइकलसन व्यतिकरण मापी जो है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और उसके भी अनुप्रयोग आते हैं, वो अनुप्रयोग भी आप याद कर लीजिएगा, ध्यान रखिएगा। ये दोनों टॉपिक्स हैं काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इनकी शुरुआत जैसे पहले पतली फिल्म में व्यतिकरण से होती है, इसके बाद उसी में थोड़ा चेंज करके और ये फॉर्मूले आगे इनके बन जाते हैं। पतली फिल्मों में व्यतिकरण में भी दो पार्ट आते हैं, एक परावर्तित किरणों में और एक पारगमित किरणों में। तो काफ़ी सिंपल है, इनके सभी के वीडियोज़ है वो हमारे चैनल पे आपको लगभग मिल जाएंगे। न्यूटन वलय आपको मिल जाएगा, पतली फिल्मों में व्यतिकरण भी आपको मिल जाएगा, ये विवर्तन वाले टॉपिक भी आपको मिल जाएंगे। इसके बाद विवर्तन वाली जो चौथी यूनिट आती है उसमें दो पार्ट आते हैं, एक है फ्रेनल विवर्तन और एक है फ्रॉनहोफर। दोनों के अलग अलग हैं, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस बन जाते हैं क्योंकि इसमें पूरे दो पार्ट लगते हैं, काफ़ी बड़ी यूनिट है। फिर भी मैंने आपको यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो बताए हैं कि वृत्तीय द्वारक से फ्रेनल विवर्तन किस प्रकार से ज्ञात किया जाता है, ये टॉपिक तैयार कर लेना। जोन पट्टिका और कला व्युत्क्रमण जोन पट्टिका मैंने सेक्शन ए के लिए भी बताई थी और सेक्शन बी या सी में भी इनको पूछा जा सकता है कि जोन पट्टिका क्या होती है, कैसे कार्य प्रणाली है, इसकी तुलना उत्तल लेंस से कीजिए। ये भी आ सकती है कि जोन पट्टिका और उत्तल लेंस के आपस में कंपैरिजन करना। और कला व्युत्क्रमण जोन पट्टिका जो है ये भी डिटेल से पूछा जा सकता है सेक्शन बी के अंदर। फिर फ्रॉनहोफर के अंदर है सिंगल स्लिट और डबल स्लिट। सिंगल स्लिट और डबल स्लिट जो है एकल रेखा छिद्र और द्विरेखा छिद्र से फ्रॉनहोफर विवर्तन कैसे ज्ञात किया जाता है, इसके जो उच्चिष्ट हैं, द्वितीयक उच्चिष्ट है, निम्निष्ट है, वो ज्ञात करने आपसे पूछे जा सकते हैं। इसमें बड़ा क्वेश्चन बनेगा। सिंगल स्लिट है वो भी एक पूरा पाँच नंबर के आने के लिए क्वेश्चन होता है और डबल स्लिट भी होता है। इसके बाद है समतल पारगमन ग्रेटिंग, जैसे ग्रेटिंग है नॉर्मल, जैसे एन रेखा छिद्रों से ग्रेटिंग ही कहते हैं, लेकिन स्पेशल नाम आ जाए समतल पारगमन ग्रेटिंग, तो ये हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा। काफ़ी पहले से वीडियो में अपलोडेड है, वहाँ पे आप सर्च कर लेना। इसके बाद रेले कसौटी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रेले कसौटी होती क्या है ये सेक्शन ए में भी पूछा जा सकता है, मैं पहले बता चुका हूँ। और रेले कसौटी को आपको डिटेल से पूरा एक्सप्लेन करना है, याद रखना है। सेक्शन बी में भी पूछ सकते हैं, सेक्शन सी में भी आ सकता है। इसके साथ साथ एक दूरदर्शी टेलीस्कोप की जो विभेदन क्षमता है, रिजॉल्विंग पावर है, भी आप तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है इन यूनिट नंबर पाँच जो लेजर वाली है, उसमें पॉपुलेशन इन्वर्सन, ये मैंने आपको सेक्शन ए में भी बताए थे कि जनसंख्या उत्क्रमण किसे कहते हैं, मित स्थायी स्तर क्या है, ठीक है। लेकिन सेक्शन बी में आ सकते हैं दोनों पर इन पर टिप्पणी लिखो, इनको समझाइए। जनसंख्या व्युत्क्रमण पॉपुलेशन इन्वर्सन को कहते हैं, समष्टि प्रतिलोमन भी कहते हैं, और ये मेटास्टेबल स्टेट यानी मित स्थायी ऊर्जा स्तर, ये दोनों जो है सेक्शन बी के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आइंस्टीन गुणांक जो होते हैं उनमें आपस में संबंध ज्ञात करना, और इनमें एक प्रायिकता का रिलेशन भी होता है, काफ़ी आसान यूनिट है, प्रायिकता का संबंध भी होता है, वो भी आपसे पूछ सकते हैं। और लेजर सिद्धांत को समझाइए। होलोग्राफी जो है अब की बार इसकी संभावनाएं बनती हैं, होलोग्राफी क्या होती है या होलोग्राफी को समझाओ ये सेक्शन बी में, और होलोग्राम निर्माण कैसे किया जाता है, इसकी प्रतिकृति कैसे बनाई जाती है, इसका सिद्धांत वगैरह ये सेक्शन सी में आ सकता है। और दो ही हमारे पास लेजर हैं, एक है हीलियम नियॉन और एक है रूबी लेजर, तो दोनों काफ़ी आसान है। आपको जो ऊर्जा आरेख है इनका वो याद रखना है, इसमें बाकी इसमें संरचना है, कार्य प्रणाली है, उसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। डायग्राम, दो डायग्राम रहेंगे इनके अंदर, और ऊर्जा आरेख ज़्यादा याद रखना, उसके आधार पे वो डायग्राम को देख के आपको थ्योरी है उसमें लिखनी होती है। और लेजर वाले यूनिट है वो कंप्लीट हमारे चैनल के ऊपर अपलोड है, वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, वहाँ से आप इनको तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अगर आपको बताऊँ कि सबसे ज़्यादा आसान और सबसे कम टाइम के अंदर यूनिट जो कंप्लीट होने वाली है वो आपकी विपतन वाली यूनिट, सेकंड यूनिट जो आती है एबरेशन वाली, और एक आपकी लेजर वाली। ये यूनिट सबसे आसान है, सबसे कम टॉपिक्स इसके अंदर हैं और सबसे जल्दी ये आसान तरीके से याद हो भी जाएगी। इन दोनों को आप बिल्कुल अच्छे तरीके से रीड कर लेना, इनमें से आपके लगभग जो पास मार्किंग है वो तो हो ही जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे दोनों यूनिट्स के नंबर है, अठारह नंबर की यूनिट्स आती हैं, दोनों काफ़ी कम टाइम में होने वाली हैं। इसके बाद प्रायोरिटी आपको यूनिट नंबर एक को देनी चाहिए, और फिर आप अपने व्यतिकरण और विवर्तन को, क्योंकि इनमें काफ़ी ज़्यादा टॉपिक्स हैं, काफ़ी लेंथी टॉपिक्स हैं। हालांकि टॉपिक्स हैं वो सेक्शन सी में आने के लिए पर्टिकुलर हैं कि वहीं से आ जाएंगे, इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर भी इनमें टाइम ज़्यादा लगेगा। तो आप सबसे पहले यूनिट दो और यूनिट नंबर पाँच को तैयार करें, जिनसे आपको अच्छे अंक प्राप्त होने की पूरी संभावना रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना, अधिक से अधिक विद्यार्थियों तक जरूर पहुंचाना, ताकि अधिक से अधिक विद्यार्थी हमारे चैनल से जुड़ के इसका फ़ायदा उठा सकें और भविष्य में भी और विद्यार्थी आगे से आगे जुड़ सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।